नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए, MP Police Constable का जो एग्ज़ाम हुआ था 8 सितंबर 2017 का सेकंड पाले का, तो टॉप 40 क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम में आए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, भारत में आखिरी टेलीग्राम जो है वो कब भेजा गया था? तो ऑप्शन सी 14 जुलाई 2013 को। किस उच्च न्यायालय ने गंगा और यमुना नदियों को जीवित संस्थाओं के रूप में मान्यता दी है? ऑप्शन सी उत्तराखंड उच्च न्यायालय। जीएसटी का तात्पर्य क्या होता है? तो जीएसटी मतलब गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ये होता है आपका जीएसटी का फुल फॉर्म। तो ऑप्शन हो जाएगा गुड्स एंड सर्विस टैक्स। अगला क्वेश्चन है, यदि ट्रिपल को इससे कोडित किया जाता है तो पीपल को कैसे कोडित किया जाएगा? तो ट्रिपल का देखिए टी है और इससे जो नया अल्फ़ाबेट बना है वो आपका एस हो जाएगा। टी का देखिए अल्फ़ाबेट होता है आपका ट्वेंटी, एस का होता है उन्नीस, घटाया एक तभी तो उन्नीस बना, मतलब एक घट रहा है। अब देखिए आर से हमें ओ बनाना है, सॉरी are से हमें क्यू बनाना है। आर का होता है अठारह, क्यू का होता है सत्रह, तो कितना घटा माइनस का एक। अब ट्रिपल का आई से हमें एच बनाना है, तो आई का होता है नाइन और एच का होता है एट, तो कितना घटा माइनस का एक। मतलब एक चीज़ कॉमन हो गई कि सभी अल्फ़ाबेट में, ट्रिपल के अल्फ़ाबेट में अल्फ़ाबेट अल्फ़ाबेट कोड में एक घटाएंगे और जो नया अल्फ़ाबेट मिलेगा वो आपका आंसर हो जाएगा। ओके, इसी प्रकार टी पी पी में देखिएगा इस सोलह सोलह, इसमें से एक हटाएंगे, इसमें से एक हटाएंगे पंद्रह कमा पंद्रह। देखिए ओ ओ आ गया, पंद्रह किसका होता है ओ और ओ का। अब देखिए एल का, एल का होता है ट्वेल्व, के का होता है इलेवन, कितना घटा है माइनस का एक। अब देखिए ई, ई का आपका होता है फाइव, इसमें से एक हटाएंगे तो आपका चार, चार किसका होता है गाइस टी का। तो ट्रिपल में हम लोगों ने सभी अल्फ़ाबेट कोड में, मतलब अल्फ़ाबेट है इसके अल्फ़ाबेट कोड में एक हटाया, जो नंबर मिला उसका अल्फ़ाबेट ये हो जाएगा। अगला देखिए इसी प्रकार हम लोग पीपल में करेंगे, तो पीपल में पी का अल्फ़ाबेट कोड क्या होता है सोलह, इसमें से एक हटाएंगे तो आपका क्या मिलेगा पंद्रह, पंद्रह किसका होता है ओ का। तो ओ देखिए गाइस सभी में है अभी। अब ई की बारी है, ई का कोड क्या होता है फाइव, पाँच से एक हटाएंगे तो चार, चार किसका होता है डी का। तो देखिए डी तो इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी, लेकिन इसमें नहीं तो बी वाला कट जाएगा। अब ओ की बारी है, पीपल में ओ की बारी, इसका देखिए पंद्रह होता है, इसमें से एक हटाएंगे तो चौदह, चौदह किसका होता है एन का, तो एन इसमें है, सॉरी एन इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, ना ही इसमें है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और डी वाले कट जाएंगे। आगे हमें अब करने की ज़रूरत नहीं, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन है, भारतीय सेना को खालिस्तान कमांड्स में विभाजित किया गया है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सात कमांड्स में। विशेष जनजाति की जनसंख्या में नंबर एक स्थान पर खालिस्तान राज्य है। Option B, Madhya Pradesh. शब्द सिली पॉइंट इससे संबंधित है। ऑप्शन सी, क्रिकेट से संबंधित है। एक करंट अफेयर्स का क्वेश्चन आया था कि 2016 की राष्ट्रीय महिला प्रीमियर शतरंज चैंपियनशिप किसने जीती? क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आंसर बता देता हूँ। तो किसने जीती थी? Option A, Padmini Raut. वर्तमान राज्यसभा में सभा का नेता कौन है? तो ये भी आपका पुराना हो चुका है, आपको कमेंट करके बताना है कि क्या हो सकता है। अगला देखते हैं। ये आपका अगला क्वेश्चन है डायरेक्शन एंड डिस्टेंस का। तो रीजनिंग का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आपको दिशाओं का ज्ञान होना चाहिए। ये होता है आपका पूरब, और ये होता है आपका पश्चिम, और ये होता है उत्तर, लास्ट में होता है ये वाला नीचे वाला दक्षिण। तो गाइज ये वाला का कौन सा होगा? ये वाला बीच में, मतलब पूरब और दक्षिण के बीच में अगर करेंगे तो ये हो जाएगा दक्षिण पूरब, और पश्चिम और दक्षिण को के बीच से निकलेगी तो यह क्या हो जाएगा? दक्षिण पश्चिम। और उत्तर वाला अगर उत्तर पूरब के बीच से निकलेगी तो ये हो जाएगा उत्तर पूरब, और ये हो जाएगा उत्तर पश्चिम। ओके, तो गाइस देखिए आसिमा अपने घर से निकलती है, वह सबसे पहले उत्तर पश्चिम में पचास मीटर चलती है। उत्तर पश्चिम आपका कौन सा होगा गाइस? पूरब तो ये होता है, पश्चिम ये होता है, उत्तर आपका ऊपर वाला होता है, तो ये वाला हो जाएगा। ओके, तो पचास मीटर कितनी चली आपकी? पचास मीटर उत्तर पूरब की ओर चली। आगे कहता है और फिर दक्षिण पश्चिम में पचास मीटर चलती है। तो गाइस दक्षिण पश्चिम आपका नीचे तरफ होगा, क्योंकि दक्षिण नीचे होता है तो आपका ऐसे हो जाएगा। कितनी चली? पचास मीटर। अब देखिए उसके बाद वह दक्षिण पूरब दिशा में पचास मीटर चलती है। तो पूरब आपका इधर तरफ होता है, मतलब ऐसे होती है डिस्टेंस से, ये आपका पूरब हो जाएगा और नीचे ये दक्षिण होता है तो ऐसे हो जाएगा, मतलब दक्षिण पूरब कौन सा हो जाएगा? ऐसे वाला, मतलब ऐसे तीर लगेगा तो आपका ऐसे हो जाएगा दक्षिण पश्चिम, सॉरी दक्षिण पूरब। तो ये हो जाएगा आपका पचास मीटर। आगे कहता है अंत में वह अपने घर की ओर मुड़ती है, अब वह किस दिशा में चल रही है? घर आपका ये था इसका। तो गाइस अंत में वह उत्तर पश्चिम की ओर गमन कर रही है, मतलब उत्तर पूरब दिशा में। ओके, तो ये वाला आपका आंसर हो जाएगा, यहाँ पे जाएगा तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तर पूरब, क्योंकि वह अपने घर की ओर मुड़ रही है, तो घर यहाँ पे था तो घर की ओर मुड़ेगी, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। गाइस अगला क्वेश्चन है, दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं, कुल नंबर बारह आने की संभावना निम्न के बराबर होगी। तो गाइस दो पासे एक साथ जब फेंके जाते हैं तो कुल संभावनाएं कितनी होती हैं? थर्टी सिक्स होती हैं। और अनुकूल संभावनाएं क्या होंगी आपकी? छः कामा छः मतलब एक होगी। और इसकी अभिष्ट प्रायिकता क्या हो जाएगी? एक बटे छत्तीस। तो ऑप्शन है इस राइट आंसर। अगला है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये पुराना क्वेश्चन हो चुका है, तो आपको बताना है कि क्या हो सकता है, लेकिन उस हिसाब से आपका पहले जो था वो थे ए के ज्योति। गाइस अगला क्वेश्चन है, 2016-17 के रणजीत ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट का अंतिम मैच खालिस्तान में आयोजित किया गया था। ऑप्शन सी मध्य प्रदेश में। गाइस देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, एक खास कोड कोड भाषा में ओनली कॉमन ग्राउंड का अर्थ है ये, और ऑल कॉमन पीपल का अर्थ है ये, और गिव देम ऑल का अर्थ है ये। तो इस कोड भाषा में कोल के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया गया है? तो कोल निकालना है तो कोल तो देखिए इसमें भी मिल गया और किसी में नहीं मिला। देखिए इसका जो अर्थ है ये है और ऑल कॉमन पीपल का अर्थ ये है, मतलब अर्थ में मिला है कोल, तो और किसी में कोल आ नहीं रहा। तो अगर हमें कोल से पहले टोनो का अगर निकालना है और पीएलए का निकालना है तो हमें कोल का मिल जाएगा। तो टोनो इसमें भी है, इसमें भी है, और इसके अर्थ में ओनली कॉमन ग्राउंड और इसका क्या है ऑल कॉमन पीपल, तो कॉमन मिल जाएगा आपका टोनो का। तो टोनो का आपका क्या हो जाएगा कॉमन। अब पीएलए निकालना है तो पीएलए इसमें भी है, पीएलए इसमें भी है, और इसके अर्थ में क्या है आल, आल मिल गया और इसमें भी आल मिल गया, तो पीएलए का आल हो जाएगा, तो कोल का बचा हुआ क्या हो जाएगा पीपल। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, निम्न में से कौन सा जिला मध्य प्रदेश का नवीनतम जिला है? तो ऑप्शन ए आगर मालवा। भारत में सर्वप्रथम सॉरी भारत में प्रथम राज्य जिसमें प्रसन्नता के लिए एक अलग विभाग है। ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। 2016 में किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था? Option D Narendra Batra. ISRO के P S L V C thirty six ने सफलतापूर्वक खालिस्तान नामक एक सुदूर संवेदन उपग्रह का वहन किया है। Option A resource sat two A. अगला क्वेश्चन है, लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा कीजिए।
तो गाइस देखिए अगर एक और दो को जोड़ दें, मतलब one plus two is equal to क्या हो जाएगा, तीन, तो ये तीन मिल गया। अब एक को हम लोग छोड़ते जाएंगे, दो और तीन को अगर ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा, दो प्लस तीन कितना हो जाएगा, पाँच, तो देखिए पाँच मिल गया। अब तीन और पाँच को ऐड करेंगे तो कितना मिल जाएगा, आठ, देखिए आठ मिल गया। अब पाँच और आठ को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, तो आठ पाँच तेरह, तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है आपका, लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा कीजिए। पाँच से पंद्रह बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का दस। पंद्रह से पैंतालीस बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का तीस, और पैंतालीस से एक सौ पैंतीस बनने में प्लस का नब्बे। अब देखिए गाइस यहाँ पे तिगुने का अंतर है, मतलब दस से तीस बनने में तीन का गुणा हुआ दस में, तभी तो तीस बना। अब तीस से नब्बे में तिगुने का अंतर, मतलब मल्टीप्लाई तीन का, तो सभी में तीन का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसमें भी नब्बे में भी तो तीन का मल्टीप्लाई होगा, तो कितना आएगा, दो सौ सत्तर। और इस दो सौ सत्तर को एक सौ पैंतीस में ऐड कर देंगे तो आपका आंसर मिल जाएगा। तो दो सौ सत्तर एक सौ पैंतीस ऐड कर देंगे तो पाँच ये सात जीरो की हाँ, जीरो दस सॉरी दस का जीरो वहाँ से लगा एक और चार, मतलब चार सौ पाँच। Option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा कीजिए। एक सौ इक्कीस देखिए ग्यारह का स्क्वायर, दो सौ पच्चीस पंद्रह का स्क्वायर, तीन सौ इकसठ है उन्नीस का स्क्वायर। देखिए ग्यारह से पंद्रह बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का चार, पंद्रह से उन्नीस बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का चार। तो यहाँ पर जब प्लस का चार ऐड हो रहा तो उन्नीस में भी तो प्लस का चार ऐड होगा, तो आपका हो जाएगा तेईस। तो यहाँ पर तेईस का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा पाँच सौ उनतीस। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन कहता है उस विकल्प का चयन कीजिए जो कि दिए गए कथनों और निष्कर्षों के बारे में सही हैं। तो कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चंस हैं, तो कथन देखिए क्या है, सभी वकील डॉक्टर हैं, तो ऑल एडवोकेट मतलब वकील को हम लोग बा लिख देंगे और डॉक्टर को डी डॉक्टर लिख देंगे, मतलब सभी के लिए ऐसा फिगर बनता है। फिर कहता है सभी डॉक्टर इंजीनियर हैं, तो सारे डॉक्टर क्या हो जाएंगे, इंजीनियर। अब देखिए गाइस आगे कहता है कि सभी वकील इंजीनियर हैं, तो गाइस देखिए सारे वकील जो हैं, मतलब वकील तो है छोटा हिस्सा, इंजीनियर क्या है सबसे बड़ा हिस्सा, तो सबसे बड़े हिस्से में वकील पूरा समाया हुआ है, तो पहला सही हो जाएगा। अगला है सभी इंजीनियर वकील हैं, तो गाइस इंजीनियर तो सबरे बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन वकील तो बहुत छोटा है, तो सारे इंजीनियर तो वकील नहीं हो सकते, लेकिन वकील इंजीनियर हो सकते हैं। तो दूसरा गलत हो जाएगा आपका, पहला सही हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका तो ऑप्शन बी केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है। अगला देख लेते हैं।
में देखिएगा क्या दिया गया है, सभी पेंटिंग पोस्टर हैं, आल पेंटिंग क्या है, पोस्टर मतलब पीओ मान लेंगे, और कुछ फोटोग्राफर पोस्टर हैं, तो फोटोग्राफर पोस्टर का कुछ हिस्सा फोटोग्राफर में चला जाएगा, पीएच मान लेंगे। आगे कहता है सभी फोटोग्राफ पेंटिंग है, तो गाइस सभी फोटोग्राफ पेंटिंग हो ही नहीं सकती क्योंकि फोटोग्राफ का कुछ ही हिस्सा पेंटिंग में जा रहा है, तो गलत। आगे है कुछ फोटोग्राफ पेंटिंग है, तो गाइस फोटोग्राफ का कुछ हिस्सा पेंटिंग में तो जा रहा है, लेकिन ये वाला आपका सही हो जाएगा। ओके, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन सी, सॉरी गाइस आपका आंसर होगा ऑप्शन बी। अरे दूसरा वाला जो सही है तो होगा ऑप्शन ए, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। कहता है कुछ बैग बोतल हैं, तो कुछ बैग क्या है, बोतल, बैग का कुछ हिस्सा बोतल में चला जाएगा पीओ, और कुछ बोतल कांच हैं, तो ऐसे बनेगा, कांच का क्या मान लेंगे, कांच ही मान लेंगे। आगे कहता है कुछ बैग कांच हैं, तो बैग तो आपका यहाँ पर है और कांच यहाँ पर है, तो कोई भी संबंध नहीं, तो पहला गलत। और कुछ बैग कांच नहीं है, तो कुछ बैग कांच नहीं है, तो ये भी आपका क्या होगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि कोई भी संबंध नहीं है आपका। लेकिन देखिए गाइस कुछ क्या पूरा ही नहीं है, यहाँ पे कुछ की बात हो रही तो आपका गलत हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ना तो निष्कर्ष एक और ना ही निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। चलिए अगला करते हैं। क्वेश्चन है सभी बिल डेबिट हैं, तो सभी बिल क्या है, डेबिट, ऐसे फिगर बनेगा। और कोई बिल डिमांड नहीं है, तो बिल डिमांड नहीं है, क्रॉस लगा देंगे, मतलब अंदर वाला बिल है, डिमांड से कोई संबंध नहीं है। अब देखिए क्या कहता है गाइस कि कुछ डेबिट बिल हैं, तो कुछ डेबिट बिल हैं, तो ये गलत हो जाएगा आपका। गाइस ये डिमांड था और ये डेबिट था, तो कुछ जो डेबिट हैं वो बिल हो सकते हैं, तो ये आपका सही हो जाएगा पहला वाला। आगे कहता है कोई डिमांड डेबिट नहीं है, तो बिल्कुल गलत, सॉरी ये आपका हो जाएगा गलत, कोई डिमांड डेबिट नहीं है, तो आपका ये गलत हो जाएगा। बैग और डिमांड के बीच बताया गया ना कि डिमांड और डेबिट के बीच, तो आपका गलत हो जाएगा, पहला सही हो जाएगा, तो आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। अगला क्वेश्चन है भारत के रक्षा बलों के सर्वोच्च कमांडर कौन है? तो गाइज ऑप्शन ए भारत के राष्ट्रपति। अगला है एक विषम ज्ञात करना है, तो कैसे करेंगे? तो ये सारे नंबर दिए गए, इसमें से एक विषम बताना है। तो गाइज देखिए एक से आठ बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का सात, आठ से तेरह बनने में प्लस का पाँच, और तेरह से बीस बनने में प्लस का सात, फिर बीस से सत्ताईस बनने में कितना ऐड हुआ? प्लस का सात ऐड हो रहा है। लेकिन स्टार्टिंग में क्या था? सात पाँच था, तो सात के बाद पाँच ही आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे सात ऐड हो रहा है, तो अगर पाँच ऐड करते तो यहाँ पे पच्चीस आएगा, लेकिन होना चाहिए यहाँ पे पच्चीस, लेकिन दिया है सत्ताईस, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी आपका एक विषम है। ओके, अगला है उत्तर पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय यहाँ पर स्थित है, तो कहाँ पर है? Option D Jaipur. अगला देखते हैं, कहता है नीचे दी गई श्रृंखला में संख्याओं का एक क्रम उपस्थित है, गलत संयोजन पहचानिए। तो इसमें से एक गलत बताना है, तो कैसे करेंगे? देखिए बीस से उन्नीस बनाना तो कितना घटा? माइनस का एक। उन्नीस से सत्रह बनाना तो कितना घटा? माइनस का दो। और सत्रह से तेरह घटाना है तो कितना घटेगा? माइनस का चार घट रहा है इसमें। लेकिन देखिए यहाँ पे सीरियल वाइज से चल रहा है, एक दो, तो दो के बाद तीन आएगा, तो तीन घटाएंगे तो आपको मिलना चाहिए बारह, सॉरी चौदह मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ है सत्तर तेरह, तो गलत संयोजन हो जाएगा, option D is right answer. अगला देखिए, नीचे दी गई श्रृंखला में संख्याओं का एक क्रम उपस्थित है, गलत संयोजन को पहचानिए। तो क्या देखिए एक क्या होता है आपका, सबसे पहले लास्ट से चलते हैं, उनचास होता है सात का स्क्वायर, छत्तीस होता है छः का स्क्वायर, पच्चीस होता है पाँच का स्क्वायर, सोलह होता है आपका चार का स्क्वायर, तीन नौ होता है तीन का स्क्वायर। तो देखिए तीन चार पाँच छः सात मिल रहा है, तो आगे क्या आएगा? दो, दो का स्क्वायर क्या होना चाहिए? चार, लेकिन दिया हुआ है पाँच, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये गलत संयोजन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। आपका कहता है गांधी सागर अभयारण्य खालिस्तान में स्थित है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए मंदसौर। और एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसका आंसर बताइए कि क्या होगा। अगला हम करवाते हैं आपको। अगला क्वेश्चन है, यदि इसको इससे कोडित किया जाता तो कर्टेन को कैसे कोडित किया जाएगा? तो गाइस देखिए इसका एच और लास्ट वाला के ये सेम है यहाँ पे जो इसे कोडित किया गया है, तो इसी प्रकार कर्टेन में करेंगे सी और एन सेम रहेगा। ऑप्शन देखते हैं, सी आगे ये है और एन ये है, तो option D is right answer. और किसी में नहीं मिला तो ये कट हो जाएंगे, ये आपका इमीडिएट आंसर मिल गया, तो option D is right answer. चलिए गाइज अगला क्वेश्चन करते हैं। Indian Institute of Soybean Research शहर में स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन बी इंदौर। अगला क्वेश्चन है, लुप्त अक्षर अक्षरों को चुनकर श्रृंखला को पूरा कीजिए। तो गाइस इसका होगा ऑप्शन बी। यहाँ पर देखिए एन आएगा, फिर एल आएगा, फिर एल आएगा, फिर एम आएगा। ओके, अगला है ओंकारेश्वर नदी पर एक पवित्र द्वीप है, तो इसका आंसर क्या होगा?
ऑप्शन है नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन है, अंकों पाँच दो एक कमा चार कमा छः कमा सात से कितनी छः अंकों की संख्याएं निर्मित हो सकती हैं? तो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है और यहाँ पे छः अंकों का हो जाता है तो आप सीधे डायरेक्ट फैक्टोरियल छः का मान निकाल दीजिएगा। तो ये हो जाएगा छः इंटू पाँच into four into three into two into one, तो आंसर हो जाएगा आपका सात सौ बीस। तो आपका होगा option C is right answer. चलिए अगला करते हैं। क्वेश्चन है, एक खास कोड भाषा में ब्राइट लिटिल बॉय का अर्थ है दो सौ चौंतीस और टाल बिग बॉय का अर्थ है दो सौ छप्पन, ब्यूटीफुल लिटिल फ्लावर का अर्थ है सात सौ अड़तालीस। तो ब्राइट के लिए किस अंक का इस्तेमाल किया गया है? तो गाइस देखिए ब्राइट इसमें आ रहा है और किसी में नहीं आ रहा है। अगर हमें लिटिल और बॉय के कोड पता चल जाए, अंक पता चल जाए, तो आपका ब्राइट का पता चल जाएगा। तो गाइस देखिए लिटिल इसमें आ रहा है और लिटिल इसमें आ रहा है, ओके। तब लिटिल कॉमन है तो अक्षरों में कौन कौन सा कॉमन है इसमें? चार, तो लिटिल का हो जाएगा चार। अब बॉय देखिए इसमें आ रहा है, बॉय इसमें आ रहा है, और अक्षर देखिए दो सौ छप्पन और इनमें क्या क्या मिल रहा है, दो और दो। तो गाइज लिटिल का हो जाएगा आपका चार और बॉय का हो जाएगा दो, और बचा हुआ ब्राइट, ब्राइट का हो जाएगा थ्री। तो ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न प्रश्न में अक्षरों के कुछ समूह दिए गए हैं, इनमें से एक को छोड़कर शेष सभी एक समानता प्रदर्शित करते हैं जबकि एक उनसे भिन्न है। तो विषम बताना है। तो गाइस सबसे पहले इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन ए। कैसे होगा ये देख लेते हैं। सबसे पहले ई एच एल को सॉल्व करेंगे। ई का देखिए गाइस, हमें सारे अल्फ़ाबेट कोड पता होने चाहिए। ई का होता है पाँच, एच का होता है एट और एल का होता है ट्वेल्व। पाँच से आठ बनने में कितना ऐड हुआ? प्लस का तीन, और आठ से बारह बनने में कितना ऐड हुआ? प्लस का चार। ओके, तो तीन और चार इसमें है, लेकिन बी में देखिए सी का होता है थ्री, एफ का होता है सिक्स, आई का होता है नाइन। इसमें देखिए तीन ऐड हुआ और इसमें भी तीन ऐड हुआ। अब देखिए डी, डी का होता है चार, सी का, जी का होता है सेवन, जे का होता है टेन। तो देखिए इसमें भी तीन, इसमें भी तीन। और डी का देखिए, बी का होता है दो, ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच, एच का होता है एट। इसमें भी तीन, इसमें भी तीन, लेकिन पहले वाले में आपका चार ऐड हो रहा है। तो ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। किस स्वतंत्रता सेनानी को देशबंधु के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है चितरंजन दास। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।